दोस्तों ये है गप्पी मछली के चार बच्चे जिनका जन्म 10 दिसंबर 2022 को हुआ था। और दोस्तों आज है 11 मार्च 2023, मतलब अब ये पाँच महीने के हो चुके हैं। वैसे दोस्तों ये अभी चारों एक ही साथ हैं और वो भी बिल्कुल पास-पास में। और दोस्तों अब ये सभी एक साथ घूम रहे हैं, लगता है कोई नई डिजाइन बनाएंगे। और दोस्तों अब ये सभी एक ही कतार में हैं और कतार अब टूट चुकी है। अब देखते हैं कि अब ये क्या करेंगे। और दोस्तों अब ये वापस आ रहे हैं और अब ये वापस दूर जा रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। और अब ये फिर से पास-पास और एक साथ हो गए हैं। और दोस्तों चलिए मैं हाथ में लेकर भी इन्हें आपको दिखाता हूँ। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो एक अभी मेरी उंगलियों के ऊपर है और ये वापस पानी में चला गया। चलिए फिर से मैं एक और को हाथ में लेने की कोशिश करता हूँ। और दोस्तों अब एक गप्पी मछली का बच्चा मेरी उंगलियों के ऊपर मौजूद है।
वाह!
और चलिए अब मैं इसे जाने देता हूँ। और दोस्तों वो पानी में नीचे चला गया है। चलिए अब मैं इनको खाने के लिए मटर दे देता हूँ। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि ये मटर खाने लग गए हैं। और दोस्तों ये है एक पुदीने की डंडी, इसे मैं इनके पात्र में डाल देता हूँ। और ये है एक और पुदीने की डंडी, इसे भी मैं इनके पात्र में डाल देता हूँ, जो कि इनके खेलने के काम आती है। और ये एक और पुदीने की डंडी को भी मैंने इनके पात्र में डाल दिया है। और ये है एक और पुदीने की डंडी, इसे भी मैंने इनके पात्र में डाल दिया है। और दोस्तों ये है कुछ छोटी-छोटी डंडियां पुदीने की, जो कि मैं इनके पात्र में डाल रहा हूं। अब आप यहां देख सकते हो कि कितनी सारी पुदीने की डंडियां मैंने इनके पात्र में डाल दी है, जो कि इनके खेलने के लिए अच्छी रहेगी। वैसे ये ज़्यादातर वक्त नीचे ही रहते हैं, लेकिन कभी-कभार ऊपर भी आते हैं। और अब ये दिन भर इसमें लुका छिपी खेलते रहेंगे। वैसे कई बार इन पुदीने की डंडियों में ये ऐसे छिप जाते हैं कि मानो नज़र ही नहीं आते हैं और ध्यान से देखने पर ही ये नज़र आते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं यहीं विराम देना चाहूँगा। हम मिलेंगे फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।